नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, आज है दिसंबर की आठ तारीख और दोपहर के डेढ़ बज रहे हैं और आज हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप भी निकल रही है। बिल्कुल इस टाइम जो है छत के ऊपर रुका भी नहीं जा रहा है, धूप इतनी ज़्यादा तेज़ है। तो दोस्तों, आज हम हैंगिंग बास्केट में लगाए जाने वाले पंद्रह के करीब पौधों के बारे में बताएँगे, जिनको कि आप हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो वो प्लांट फ्लावर भी देते हैं और हैंगिंग बास्केट में लगे हुए बहुत सुंदर लगते हैं। तो दोस्तों, हैंगिंग बास्केट में लगाया जाने वाला हमारा पहला प्लांट जो है पिटूनिया का प्लांट है। तो जैसे कि आपको पता है, ये बहुत ही सुंदर विंटर फ्लावरिंग प्लांट होता है। सीड से आसानी से ही ग्रो हो जाता है, या फिर आपने सीड से ग्रो नहीं किए हैं तो आप इनके तैयार प्लांट नर्सरी से लाके अपने हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं, या फिर पॉट में भी इनको लगा सकते हैं। और छोटी हैंगिंग बास्केट में या छोटे पॉट में भी ये प्लांट बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। कई कलर में आते हैं, मल्टी पेटल आता है, सिंगल पेटल आता है। और दोस्तों, जब फ्लावर खिल के इस तरह से हो जाता है, सीड बनने लग जाते हैं, तो हमें इनकी पिंचिंग कर देनी चाहिए। क्योंकि क्या होता है, जब हम इनकी पिंचिंग नहीं करते हैं तो सीड बनने लग जाते हैं, तो प्लांट पूरी एनर्जी अपनी सीड को बनाने में लगा देता है, जिसके कारण हमारे प्लांट में जो है फ्लावरिंग कम होने लगती है। तो इसलिए हमें इनको पिंच करते रहना चाहिए। और दोस्तों, अगला प्लांट है हमारा कैलेंडुला का प्लांट। तो इस वक्त आप कैलेंडुला को भी बिल्कुल हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। आप देखें कितना सुंदर ये फ्लावर खिलना शुरू हो गया है और सीड से लगाए हुए हैं ये हमारे सभी कैलेंडुला के प्लांट। और दोस्तों, अगला प्लांट है ये हमारा पेंजी का प्लांट। तो पेंजी का प्लांट भी ये हमारे सीड के द्वारा लगाए हुए हैं, इसलिए अभी इनमें फ्लावर नहीं आ रहे हैं। जो हम नर्सरी से लेके आए थे तो उनमें फ्लावर आ रहे हैं, लेकिन ये सीड से लगाए हैं तो थोड़े से लेट ही इनमें फ्लावरिंग शुरू होगी। बहुत ही सुंदर विंटर सीजन का प्लांट होता है। छोटे-छोटे पौधों में ही बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर आते हैं और इनमें भी जो है सिंगल कलर आता है, डबल कलर आता है और इनको तितली फ्लावर भी कहते हैं। और दोस्तों, अगला प्लांट है ये हमारा, अभी इसका है ना शायद हमें नाम याद नहीं आ रहा है, और ये इसके सीड पॉड भी बनने लग गए हैं, इसके अंदर सीड है तो आप चाहें तो इनको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। वैसे हमने ये प्लांट पहली बार ही अपने गार्डन में लगाया है और इसको लगे हुए, इस हैंगिंग बास्केट में लगे हुए जैसे कि दो ढाई साल हो गए हैं और ये कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो भी हो जाता है, बहुत सुंदर प्लांट होता है। इसमें गर्मियों में फ्लावरिंग आती है, लेकिन बहुत कम आती है। विंटर सीज़न में इसमें बहुत सुंदर सुंदर बंच में फ्लावर आते हैं। और इसको इस बार हम जो ये सीड पॉड बन रहा है, सीड से भी इसको हम ग्रो करने का ट्राई करेंगे। और दोस्तों, ये अगले प्लांट हमारे शायद तिथुनिया के प्लांट है। अभी हमें ये भी नहीं पता है कि किस चीज़ के प्लांट हैं। हमने सीड से इनको लगाया है तो आप तिथुनिया को भी बिल्कुल हैंगिंग बास्केट में ग्रो कर सकते हैं। इनमें जो है सनफ्लावर के जैसे छोटे छोटे फ्लावर आते हैं। और दोस्तों, अगला प्लांट हमारा डाइंथस का प्लांट है। तो डाइंथस के प्लांट को भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में जब इसको लगाते हैं तो कुछ ही दिनों में ये हैंगिंग बास्केट को ही भर देता है। इसमें कई कलर के फ्लावर आते हैं तो इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और इसको आप सीड से भी लगा सकते हैं। विंटर सीज़न का बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग प्लांट होता है, बंच में इसमें फ्लावरिंग आती है। और दोस्तों, अगला प्लांट जीरेनियम का प्लांट है तो जीरेनियम को भी आप हैंगिंग बास्केट में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। इसमें बंच में फ्लावर आते हैं, जैसे ये एक बंच बन रहा है और ये बंच है और ये भी जैसे खिल के ख़त्म हो गए हैं तो हमें इनको हटा देना चाहिए, जैसे कि हमने इस बंच को यहाँ से हटा दिया है, क्योंकि हमें सीड नहीं चाहिए अभी, और जब ज़रूरत होगी सीड की तो हम इनको छोड़ देंगे। ये पूरा बंच ही हमने हटा दिया है। और अगला प्लांट है हमारा प्राइम रोज या प्रामूला का प्लांट। तो आप इसको भी हैंगिंग बास्केट में बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें बीच में फ्लावर आते हैं और हैंगिंग बास्केट में लड़, लटका हुआ ये प्लांट बहुत सुंदर लगता है। और अगला प्लांट हमारा ऐसा ही कार्नेशन का प्लांट है, डायंथस फैमिली का प्लांट होता है और ये भी हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट है। इसकी ज़्यादा हाइट नहीं होती है और ना ही इसकी ज़्यादा रूट्स होती हैं, ज़्यादा मतलब गहरी रूट्स नहीं जाती हैं, तो इसको बिल्कुल आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं।
और अगला प्लांट हमारा जो है जीनिया का प्लांट है। तो जीनिया में भी आप देखें, जीनिया नहीं सॉरी गजानिया गजानिया में आप देखें बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर आते हैं। और इसमें भी ये सीड बनने जो है रेडी हो गए हैं, सीड बनने चालू हो गए हैं। तो इनको भी हमें बिल्कुल यहाँ से तोड़ देना है, बिल्कुल इसके क्राउन एरिया से ही तोड़ देना है। तो ऐसा ही इस प्लांट के साथ है, अगर हम इनको नहीं तोड़ेंगे तो प्लांट अपनी पूरी एनर्जी इनके भी सीड बनाने में लगा देगा। तो हमने ये अभी ये पाँच छः जो है सीड पॉड तोड़ दिए हैं और इनके सीड बहुत ही ज़्यादा हल्के होते हैं, जहाँ भी उड़ के चले जाते हैं वहीं प्लांट निकल आते हैं। तो इसलिए हमें इनको तोड़ देना है। और जब सीड चाहिए, जैसे अप्रैल के महीने में, अप्रैल मई के महीने में, तो आप इनको ना तोड़ें, तो आप इनका सीड जो है कलेक्ट करके रख सकते हैं। सीड से बहुत ही आसानी से ये प्लांट ग्रो हो जाता है। तो इस प्लांट को भी आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और आप इसको जो है छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं। और दोस्तों ये अगला प्लांट हमारा है अफ्रीकन डेजी। तो इसमें बीच में फ्लावर आते हैं और बंच में फ्लावर आते हैं। बहुत सुंदर प्लांट होता है, फ्लावर भी इसमें बहुत सुंदर आते हैं। और ये प्लांट हमने जो है सीड से लगाए हुए हैं, इसलिए इन पौधों में अभी किसी किसी में कलियाँ बननी शुरू हुई है। एक प्लांट में ये कैलेंडुला के फ्लावर खिल रहे हैं, बाकी यहाँ कैलेंडुला भी लग रहा है और ये पिटूनिया भी है, डेजी भी है। तो इनमें अभी फ्लावरिंग शुरू नहीं हुई है, लेकिन कोई बात नहीं, इन पौधों में भी थोड़े से दिनों के बाद में फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। तो बिल्कुल आप अफ्रीकन डेजी को भी हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं, बीच में ही इसमें फ्लावर आते हैं। और दोस्तों बिगोनिया को भी आप बिल्कुल हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये फ्लावरिंग प्लांट होता है, विंटर सीजन का प्लांट होता है। और इसमें जैसे ये एक ग्रीन कलर की लीव्स वाला प्लांट होता है, एक कॉपर कलर की पत्तियों वाला प्लांट होता है। इनके फूलों का कलर कई जो है कलर का होता है और इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में भी आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। और दोस्तों ये जितने भी हमारे हैंगिंग बास्केट में लगाए जाने वाले प्लांट हैं तो इनकी रूट्स ज़्यादा नहीं फैलती है, इसलिए इनको ज़्यादा जगह की या ज़्यादा गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। हैंगिंग बास्केट में भी ये बहुत ही आसानी से चल जाते हैं या छोटे पॉट में भी ये प्लांट बहुत ही आसानी से चल जाते हैं। और ये हमारे जो है अधिकतर सीजनेबल प्लांट होते हैं। इनमें से एक आधा ही प्लांट है जो हमारा जो है बरसात के बाद बच पाता है या फिर लगभग तो क्या होता है कि अप्रैल अप्रैल आते आते ही, अप्रैल मई तक ही ये हमारे विंटर सीज़न वाले प्लांट ख़राब हो जाते हैं। दोस्तों, जो भी प्लांट हमने बताए हैं, इन पौधों को आप hanging बास्केट में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं और नर्सरी के ऊपर भी ये प्लांट आपको बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।